नालंदा की पांच बड़ी खबरों की बात करें तो सबसे बड़ी खबर आ रही है चुनावी रंजीस को लेकर हुआ हड्नौ थानाचति के लोहरा गाउं से आ रही है जहां मुक्या के समर्थकों पर वोट नहीं देने पर लोगों की पिटाई की गई है जक्मी अरून राम, मुकेश राम, भूसन राम, लिभादेवी और दिलिप कुमार का आरोप है कि मुक्या द्वारा उनके समर्थकों द्वारा उन्हें बोट नहीं देने पर जम कर पिटाई की गई है इस मामने को लेकर एक वीडियो भी बाइरल हो रहा है जिसमें वीडियो में देखा जा रहा है कि बदमास खुले आंग हाथों में हतियार लेकर किस तरह लोगों की पिटाई कर रहे हैं जो भी दोसी हैं उन पर करवाई की जाएगी वहीं दूसरी खबर की बात करें तो नगर थाना चत्रिक के भैसासुर महले से आ रही है जहां एक सक्स को घर से बुलाकर लाठी और रोट से जम कर पिटाई की गई है में पहुंचा उसी दौरान हतियार और लाठी डंडे से जम कर पिटाई कि जिस दौरान उसके बायां पेर चोटील हो गया या कहें तो टूट गया है जक्मी युबक को घंबीर हालत में ब्यार से इस प्रदर वस्पताल में भर्ती करा गया जहां से उसे बहतर इलाज के लि महां हम तिष्की खबर की बात करें तो ना लगना में एक द्वसिया राजस्तरय खोको चंप्रतरोक्त्ता काईजन किया गया ब्यार सेरी प्रखंड में असी सामिल होने के लिए वहां जाएए महां बात करें चोटी खवरकूत असनान के दौरान बात्रू bars गिरने से एक महिला की मौत होगी मौत का कारण हार्ड अटेक बताया जाता है परजनु का कहना है कि केसब चोधरी की पत्नी बाथों में सांड करे थी इसी दौरान वह गिर गई अनन फानन में परजन वारा उन्हें अस्पताल लाए गया जहां अची किस्षकों ने उन्हें मि हो गया पर जन्हों के चितकार से अस्पताल यह हो गया इस तरह पांचमी ख़बर के बाद करतों दीपनगर खाना धक्ष चो दो एकैस को साटवपूर में दो पच्छों के बीच जगडा की सुचना पर हमला करने के आरूपित को पांच आरूपित को गिरपतार किया है